तो boards 2023 के रिजल्ट में कितने बच्चे पास हो रहे हैं ये देखने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि बोर्ड रिजल्ट कब आएगा। इस पे हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है, हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में आप जाके देख सकते हैं। साथ ही में जो मॉडरेशन पॉलिसी की रियलिटी है उसको एक्सप्लेन करते हुए भी हमने एक वीडियो ऑलरेडी बना दी है, जिसको कि आप हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि इस सैटरडे को रात नौ बजे हम लोग करने वाले हैं एक लाइव सेशन, जिसमें कि हम लोग आप लोगों के जो रिजल्ट है आपके एक्सपेक्टेड मार्क्स के थ्रू प्रेडिक्ट भी कर रहे होंगे और रिजल्ट से रिलेटेड जितने भी आपके doubts है, जैसे भैया मैं इसमें पास हो सकता हूं, इसमें फेल हो सकता हूं, कंपार्ट लगने पे क्या होगा, और जितनी भी आपकी प्रॉब्लम्स है सारी की सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके हम लोग उस दिन आ रहे हैं जिसमें हम लोग लाइव चैट में आप लोगों से इंटरेक्शन कर रहे होंगे। आज हम लोग बात करने वाले about the passing percentage of boards result, ठीक है, जो कि 2023 के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। अगर हम लोग पासिंग परसेंटेज की बात करें सबसे पहले तो मैं आपको एक रियलिटी बता देता हूं कि पास करता कौन है, ठीक है। इन केस आपको मैं बता दूं कि 33% is considered as the passing percentage in 100, ठीक है। बट मैं बता दूं CBSE के साथ ये रियलिटी नहीं है। अगर मैं लॉन्गर रन की बात करूं तो मैं आपको बता दूं जब तक आपके ओवरऑल में 60% से ज्यादा नहीं आते हैं you are considered yourself as fail if you are a general category student. अगर आप एक एस सी एस टी या फिर ओबीसी कैटेगरी के हो, एस सी एस टी में 50% प्लस ले लो और ओबीसी में 55% प्लस ले लो, ठीक है। तो इतना परसेंटेज आपके पास मिनिमम होना चाहिए इन योर ट्वेल्थ क्लास। अगर आप ट्वेल्थ में हो, टेंथ में हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली ट्वेल्थ का मार्क्स ही मैटर करेगा आगे चल के किसी भी कॉलेज में जाने के लिए या किसी भी जॉब को लेने के लिए। तो एक रियलिटी मैं आपको बता दूं कि अगर जो पासिंग परसेंटेज की बात करें इन दिस केस कि आप लोग को कितना चाहिए तो ये है। लेकिन इस वीडियो में हम लोग ये नहीं बात करने वाले कि आपको कितना पासिंग परसेंटेज की रिक्वायरमेंट है, बल्कि इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कितने बच्चे boards 2023 में पास हो रहे हैं। तो सबसे पहली बात है कि व्हेन आई टॉक अबाउट वो वाली डेटा की बात हो रही है तो उस डेटा के हिसाब से पास हर बच्चे होंगे वो वाले, वो हर बच्चे पास कहलाएंगे जिन बच्चों ने अपने एग्जाम को सक्सेसफुली क्लियर किया है विदाउट गेटिंग एनी कंपार्टमेंट, ठीक है। बहुत बच्चे हैं जो यहां पर क्लियर आउट नहीं होंगे। कंपार्ट क्या होता है, क्योंकि ट्वेल्थ वाले भी पहली बार बोर्ड दे रहे हो और टेंथ वाले भी। मैं आपको बता देता हूं कंपार्ट क्या होता है। अगर मान लो कि आप लोगों के पांच सब्जेक्ट है और उसमें से आप किसी एक में फेल कर जाते हो, यानी कि बिलो 24 मार्क्स लाते हो, उस सब्जेक्ट में आपका कंपार्ट लग जाता है और उसका एग्जाम आप लोग जुलाई अगस्त में देके उसमें पास होके सक्सेसफुली आगे बढ़ सकते हो बिना अपना साल ड्रॉप किए। लेकिन अगर आपके पास पांच सब्जेक्ट है उसमें दो में आपका अगर आप फेल हो जाते हो तो आपको ईयर रिपीट करना पड़ता है। लेकिन अगर आपके पास छह सब्जेक्ट है तो उसमें अगर आप दो में भी फेल करते हो तो आप कंपार्ट देके आगे निकलोगे और तीन में फेल करोगे तो आपको ईयर रिपीट करना पड़ता है। आई होप कि आप लोगों को यह चीज क्लियर हो गई होगी, everything idea related to passing percentage और कंपार्ट कब लगता है, ठीक है, क्योंकि हम लोग आपके सामने बिल्कुल प्रूफ के साथ बातें करते हैं। तो चलिए बात करेंगे प्रूफ के साथ। बट यार वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग वही पर्टिकुलर करियर इंजीनियरिंग और मेडिकल वाली से आगे निकल के कुछ ऐसा करना चाहते हो जिसमें कि आप बहुत ज्यादा अर्न भी कर पाओ और अल्टीमेटली आपका इस सोसाइटी में बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट हो, आप आगे जाके जज भी बन सकते हो। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि देयर इज अ कंपटीशन जिसको कहते हैं CLAT, जो कि लॉ के लिए होता है और इसमें कंपटीशन अभी काफी कम है और इसको आप इजीली क्रैक भी कर सकते हो क्योंकि इसका जो सिलेबस है वो बहुत ही बेसिक सा होता है, जो कि आप चेक कर सकते हो। आपको मैं बता दूं कि लॉ एज अ करियर में काफी ऐसे लोग हैं जो एक एक दिन का, एक एक हियरिंग का 25-25 लाख रुपए फीस चार्ज करते हो और आप भी उनमें से एक हो सकते हो। अगर आप लॉ एज अ करियर देखते हो या आप लॉ में एक करियर बनाना चाहते हो तो राइट नाउ मैं आपको बता दूं कि पीडीएन 10 कोड यूज करके आपको 35% ऑफ मिल रहा है ऑन Unacademy CLAT सब्सक्रिप्शन। अगर आप अनअकैडमी में लॉ एग्जाम सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको 35% तक ऑफ मिल रहा है। और इसके साथ में बता दूं कि आप लोगों के CLAT 2024 के लिए किक स्टार्टर बैच लॉन्च हो चुका है। आपको मैं बता दूं ये स्पेशल क्लास का एक मेगा वीक है और इसके अलावा CLAT और अदर जितने भी एलएलबी एग्जाम है उसके ढेर सारे फ्री मॉक्स आपके लिए ऑलरेडी अवेलेबल है ऑन द प्लेटफॉर्म। और आपको बता दूं कि आपके लिए CLAT 2025 के लिए एस लीगल बैच अप्रैल 6 से स्टार्ट हो चुका है आपके लिए। उसके अलावा द वॉरियर्स बैच CLAT 2024 के लिए अप्रैल 13 से स्टार्ट हो चुका है with our top most educators. And इसके अलावा बता दूं कि आप लोगों को कि CLAT के अलावा भी काफी सारे ऐसे एग्जाम होते हैं जो आप दे सकते हो, जिसमें से कि एक स्लैट होता है। और स्लैट की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आप लोगों में से कोई भी बच्चा स्लैट देने वाला है तो आपको मैं बता दूं कि इसकी पूरी की पूरी मॉक टेस्ट की सीरीज आपको मिलने वाली है, जिसमें कि आपको बिल्कुल फुल लेंथ मॉक्स मिलेंगे। वो मिल रहा है आपको जस्ट सिक्स हंड्रेड सिक्सटी फाइव रुपीज पे। और इन सारे बैचेस और सारे ऑफर्स पे 35% का ऑफ अभी एप्लीकेबल है यूजिंग द कोड PDN10। इसको ऑफर को बिल्कुल भी मत छोड़ना, इससे बेटर ऑफर कुछ नहीं हो सकता। और CLAT का ना एक बार मॉक टेस्ट दे के देखो, तुमको रियलाइज हो जाएगा कि you are made for this career, you are made for law. ठीक है, एक बार जरूर ट्राई करना। और चलते हैं वीडियो में आगे। अब मैं आपको बता दूं कि ये जो आर्टिकल है यह मैंने बिल्कुल एकदम एक बहुत ही रेओन्ड और बहुत ही ट्रस्टेड वेबसाइट से उठाया है, जो कि अपने डेटा और रिकॉर्ड्स के लिए काफी अच्छे से जानी जाती है। मैं आपको बता दूं कि अगर मैं इसकी बात करूं तो यहीं से ये कटआउट आपके सामने मिल रहा होगा, जो कि है CBSE ट्वेल्थ रिजल्ट का पास परसेंटेज। मैं बता देता हूं कि 2023 में कितने बच्चे पास होंगे, ये जानने के लिए हम लोगों को पहले जनरल आइडिया होनी चाहिए कि हर साल कितने बच्चे पास होते हैं। उसके लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहां पर देखोगे तो 2020 व्हेन एवरीथिंग वाज नॉर्मल, लोग कहेंगे नॉर्मल नहीं था, 2020 में लॉकडाउन लगा था, तो मैं आपको बता दूं कि मार्च में लगभग सारे एग्जाम्स हो जाने के बाद आपके लॉकडाउन का जो है प्रोसेस चालू हुआ था। दैट्स वाई आपके 2020 में 88.78% बच्चे पास हुए थे। उस साल बहुत दिक्कतें हुई थी, मैं आपको बता देता हूं। जैसे उस साल एक सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं हुआ था तो उसमें रैंडम मार्किंग हुई थी, बहुत सारे लोगों को एवरेज मार्किंग कर दी गई थी, कॉपीज चेक नहीं हो पा रही थी अच्छे से, आपको पता है पूरा ट्रांसपोर्टेशन रुका हुआ था, हर चीज, जिस वजह से काफी लोगों के साथ नाइंसाफी हुई थी। And this was a Covid affected year. If you talk about 2021, तो 2021 में 99.3।
परसेंट बच्चे क्लास ट्वेल्थ में सिर्फ इसलिए पास हुए थे क्योंकि मैं बता दूं इस साल बोर्ड्स एग्जाम कंडक्ट नहीं हुए थे, जो कि आप लोग को याद होगा, इस समय आप लोग टेंथ में होंगे, अगर आप अभी ट्वेल्थ में हो तो, तो बोर्ड एग्जाम कंडक्ट नहीं हुए थे, जिस कारणवश स्कूल को देना था। और आपको पता ही है जब स्कूल प्रैक्टिकल में तीस में उनतीस दे सकती है, जबकि तुमको ये नहीं पता है कि टेस्ट ट्यूब क्या होता है, तो ऑफकोर्स ये बात है स्कूल तुमको पास करेगी, ठीक है। और अगर 2022 की बात करें, जो कि एक कोविड इफेक्टिव ईयर नहीं था, बट इसमें टर्म वन और टर्म टू का कॉन्सेप्ट था, इस वाले कॉन्सेप्ट में 92 परसेंट बच्चे पास होते हैं। यानी अगर मैं मोटा मोटी लेके चलूं तो 92 परसेंट बच्चे ऑन एन एवरेज पास हो जाते हैं, ठीक है। अगर मैं 2023 की बात करूं तो इस साल की जो कॉपी चेकिंग की प्रोसेस है वो थोड़ी सी, मैंने बताई थी कि थोड़ी सी टफर सेक्शन की ओर जा रही है। वाई? बिकॉज जितने तुम्हारे एमसीक्यूज थे यार, अठारह उन्नीस एमसीक्यूज, उन एमसीक्यूज के बाद जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो कंपैरेटिवली काफी कम है चेक करने को, जिस वजह से बैक ईयर्स में टीचर को जितना टाइम मिलता था ना एक कॉपी चेक करने में, अब उससे ज्यादा मिल पा रहा है क्योंकि क्वेश्चंस कम चेक करने हैं। इस वजह से थोड़ी सी कह सकता हूं कि कड़ी कॉपी चेक हो रही है, यानी कि अगर तुमने बीच में हनी सिंह का रैप लिख दिया आंसर में तो वो कट जाएगा। जैसे पहले मे बी वो इग्नोर हो सकता था, अब नहीं होगा, ये चीज मैं क्लियर कर देता हूं। तो अगर तुमने अपने आंसर शीट पे सारे क्वेश्चन लगभग अटेम्प्ट किए हैं, अगर तुमने उसमें मतलब नहीं भी आता था क्वेश्चन लेकिन कुछ ना कुछ उसमें भर दिया है, और अगर तुमने कुछ कुछ सही आंसर भी बना दिए, then you are successfully successfully proceeding to your next year और नेक्स्ट जर्नी। बट यस, अगर तुमने यार कॉपी को ब्लैंक छोड़ा है, मतलब कि तुमने पांच छह क्वेश्चन, पांच छह नंबर का क्वेश्चन बनाया और ब्लैंक छोड़ दिया, बाकी कुछ नहीं बनाया, then be ready for compart exam. मैं पहले ही से एडवाइस कर दूंगा। और मैं बता दूं, यही चीज अगर क्लास टेंथ की बात करें तो इसमें 91 परसेंटेज, 99 परसेंटेज और 94 परसेंटेज। कंपेरेटिवली ट्वेल्व और टेन को कंपेयर करोगे तो टेन में बच्चे जनरली कम फेल होते हैं, क्योंकि टेंथ तक बच्चे एक्चुअली में पढ़ रहे होते हैं, स्कूल जा रहे होते हैं, और इलेवन ट्वेल्व में बच्चे जो हैं यार वो जानते ही हो अलग ही जोन में चले जाते हैं। उस वजह से मैं आपको बता देता हूं कि इलेवन ट्वेल्थ का कंपेरेटिवली लो रहता है, बट टेंथ का इस साल मेरे को इंक्रीज दिख रहा है, 96 97 परसेंट के आसपास बच्चे पास हो रहे होंगे टेंथ में। मतलब टेंथ में तो ऑफकोर्स बहुत अच्छी पासिंग परसेंटेज होगी इस साल, मैं गारंटेड हूं। और ट्वेल्थ की बात बता दूं तो इसमें थोड़ी सी यार इन डेप्थ चेकिंग हो रही है। हालांकि जो मैंने बताया कि तुमने अगर अच्छे से अटेम्प्ट किया है, जो क्वेश्चन नहीं आते थे उसको भी बनाया है, then you are successfully pass. तो टेंशन मत लो अपने रिजल्ट को लेके, तुम्हारे भैया डेली आ ही रहे हैं, तुम लोगों को जितने भी doubts हो सकते हैं वो क्लियर कर ही रहे हैं डेली शाम चार बजे। ये भी डाउट मैं तुम्हारा क्लियर कर दिया कि अगर तुम लोग इस जोन में हो कि तुम लोग पास कर रहे हो तो भी बता देना, और अगर इस जोन में हो कि फेल कर रहे हो तो भी बता देना, ठीक है। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, bye bye, take care and peace, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में तुम्हारे अगले डाउट के साथ।